जिसका बूरा समय आता है, भगवान सबसे पहले उसकी मती हर लोगा है। कॉंग्रेस पार्टी के साथ साहे भी यही हुआ है। नौव साल का था तब नारे लगा जाए। इमर्जन्सी की खिला। थोड़ा बड़ा हुआ, हम आसाम के नरसंहार के लिए इतना वे लगाते हैं। आसाम की गलिया सुनिया इंविरा गाते खुंगे। आप जो कहते हैं कि जिनका स्ट्रिचर कम है, वो दिनेश पताप सिंह राहूल गांडी के सामने चुनव जीत करा है। उतर प्रदेश में अब प्रचार इधस पिक्ट आप, आप वहां पर कितनी सीट कहते हैं। हम सीटों में बड़ोत्री करेंगे हैं। कितने? वह अभी कह नहीं सकते, तीन चरण बाकी हैं। परन्तु लास गर्चुना में हमें 65 सीटे में दी थी, हम इससे और आके जाएं। आप राइबरेली में आपने प्रचार किया, वहां पर आपने कहा कि जो सोनिया गांधी हैं, उन्होंने अपना MPLAD funds जो हैं। वो सिर्फ माइनॉरिटी अगर किया तो फिर उसमें क्या बुराई है। आपके वाक्य को ही में ऐलोबरेट करें। सिर्फ माइनॉरिटी पर आपकती है। वाक्य की वोटर आपके नहीं है क्या। इतना ही छूटा सा सवाल है। वहाँ पर जो आपका कैंडिड़ेट है। उसका स्टेचर गांधी फैमिली के मुकाबले थोड़ा कम नहीं है। कि आप एक किसी और कैंडिड़ेट को वहाँ पर हड़ा कर सकते। मैं नौ साल का था तब नारे लगाता था। इमर्जन्सी की खिलाप। थोड़ा बड़ा हुआ हम आसाम के नरसंहार के लिए नारे लगाते थे। आसाम की गलिया सुनिये इंद्रिया गादी खुनी है। स्टेचर देश की जनता बनाती है। कहीं जन्मलेने से नहीं बनता है स्मिताजी। हम सब सामाने परिवार से जन्मलिये हैं। हमने जनता ने बड़ा किया है। तो लोकतंत्र का मतलब क्या है। और मेरी बात याद रखे। आप जो कहते हैं कि जिनका स्ट्रिचर कम है वो दिनेश प्रताप सिंह राहूल गांदी के सामने चुनव जीत कराएं। वहाँ पर प्रियांका गांदी जब कैमपेंड कर रही हैं वो भी इमोशनल अपील कर रही है कि जब मैं छोटी थी तब मैं अपने पिताजी को लेके आई थी जब उनकी मृत्य हुई थी उनको मारा गया था। सबने अपने देश के लिए चाहिए। वो ये भी कहती हैं कि मुझे का जाता है कि मेरा परिवार यहां आतानी है राइबरेली में. यहां पर तो मैं आती हूँ. ग्रेमंदरी को कैसे पता कि मैं यहां आती हूं के नहीं आती हूं? सारुजनीक है, भी. आपके ही लोग बता देते हैं, नहीं वाले ही बता देते हैं, मत बता ही आप अगर उनको आपती है, मुझे कैसे पता चला हो। गांदी परिवार जो है वो अमेठी में नहीं लड़ा, राइबरेली में लड़ा है, इसे आप कैसे देखते हैं? देखें, कोई भी चुनाव तो कहीं पर से लड़ सकता है, मगर राहूल गांदी जीन ने वाइनाड से वाटिंग के पहले कह देना चाहिए था कि मैं दो जगे से लडने वाला हूँ, यह हाइड करना मेरे इसाब से ठीक नहीं है, लोगतांतिक ब्रुष्टी से, वाइनाड की जनता को कहना चाहिए कि मैं दो जगे से लडने वाला हूँ, आप आपका फैसला करिएगा, इसमें क्या पत्ती हो सकती, वाइनाड का चुनाव पैक होने के बाद, जब पूश्ट पूल सर्वे की जानकारी में खत्रा दिखता हो और फिर आप राइबरे लियाते हो, तो मैं मानता हूँ, वाइनाड के मत दाताओ के साथ अच्छा नहीं है. राउल गांदी से आपने पांच सवाल पूछे थे, क्या उमीद है कि वो जवाब देंगे? बीजेपी समझते हैं कि प्रधान मंतरी, ग्रह मंतरी, सब बहुत बड़े लोग हैं, वो डिबेट नहीं करेंगे गांधी परिवार के किसी एपने? मैं तो आपके साथ डिबेट ही कर रहा हूँ. मैंनों को आपके साथ बहट कर ऐसे डिबेट करते हूँ, यह नहीं देखा है. उन्होंने इंटर्व्यू दिये नहीं हैं इस बार कोई मीडिया प्लानिंग उनका अलग देखते हैं? मैंने इतना एनालिसिस करता हूँ, मैं पर्टी की चिंता करता हूँ. वो नहीं वो आंसर्ज दे सकते हैं उसके. इसमिता जी इनको कुछ जमेनी हकीकत मालूम नहीं है. चाहे स्टेट का कैडर हो, चाहे ओल इंडिया कैडर हो. सब के लिए रिजर्वेशन है. उनका कोटा है. तो बरोबर उनके कोटा के हिसाब से, उनकी कोटा के अनुपात में, उनका सिलेक्शन होता है. इनको मालूम पेपर सेटिंग से क्या लें देने हैं? ऐसी बच्चा है, ओल इंडिया सर्विस में आता है, या स्टेट की सर्विस में एक्जाम निचन देता है, तो उसका कोटा ता है है. पेपर सेटिंग से इसका कोई लेंदे नहीं है. इनको साथ पित्रोडा साब ने लिग कर भेद दिया है. कोई कारा गोला ऐसा कुद था, मैंने भी सुना था कुछ. तो वो यहां बोलने लगे. हमारे सम्विदार ने रिजर्वेशन दिया हुआ है. उनको याद नहीं है साथ. वो कहते हैं कि रेजर्वेशन जो है, वो फिक्स्ट है. क्योंकि जो अपर कास्ट के लोगें वही हैं, जाए आएस हो, चाए मीडिया हो, चाए इंडस्री हो. फिक्स है तो, फिक्स्ट लोग तो आते ही है, वो तो कहते हैं कोई आता ही नहीं है. मैं आपने नकसलवाद की बात कही, इंटर्नल सेक्योरिटी का जो है, जारकर्ण चतिसगर्ड में, जो नकसलवाद पर आपने हमला दिया था, कि नकसलवाद खतम करके रखूंगा, वो प्रायोरिटी लिस्ट में कहां था आपके, जब आप सरकार में आये थे? देखे, एक जमाना था, जब तीरूपती तू पस्तूपती, इन आरा नकसलीज देते थे, आज मैं आपके इंटर्यू में इस पश्टता से कहना चाहता हूं, कि जारकर्ण, बिहार, तेलंगाना, औरिश्या, आंध्यपदेश, मध्यपदेश और महराष्ट, जारकर्ण, तेलंगाना, और मध्यपदेश के कुछ हिस्से से हैं, जहां 40 साल के बाद, रेशन कार्ड बढ़ रहा है, पटवारी की ओफिस खुल रही है, मत डाता सूची फिर से बन रही है, सरकारी स्की मोका लाब नागरिकों को और ट्राइबल्स को मिल रहा है, 40 साल के बाद, बुरा पहाड करकर एक जगह है, जारखन में, आप जाकर आईए, और हमारी सिक्यूरिटी फोर्स इस ने क्यावन दिन तक ऑप्रेशन करकर, बुरा पहाड को कम्प्लीटले नकसलियों से मुक्त करा है, अब 36 गड़ के तीन चार जिलों में ये समस्या बची ह मैं मानता हूँ कि अगले दो साल में, तीन साल में देश नकसल समस्या से मुक्त हो जाएगा, और 36 गड़ में भी भारतिये जनता पार्टी की सरकार आने के बाद, साड़े चार महिने में, 112 नकसलि मारे गए हैं, लगबग पौने चार सो सरेंडर हुए हैं, एक सो तरेपन ए कॉंग्रेस पार्टी ये कह रही हैं, कि फेक एंकाउंटर हो रहे हैं, मैंने कई इंटर्व में का है, तुलसिदा जी का एक कोट है, कि जिसका बुरा समय आता है, भगवान सबसे पहले उसकी मती हर लेता है, कॉंग्रेस पार्टी के साथ साथ यही हुआ है